नमस्कार बच्चों, आपका ग्यारहवीं कक्षा के व्यावसायिक अध्ययन की ऑनलाइन कक्षा में स्वागत है। आज आप मैं आपको चतुर्थ पाठ व्यावसायिक सेवाओं के अंतर्गत व्यावसायिक सेवाएँ किस प्रकार से उत्पाद से भिन्न होती हैं, ये क्या होती हैं और बैंकिंग प्रणाली किस तरह से हमारे देश में कार्य करती है और ई बैंकिंग का क्या योगदान है, इस पर मैं विस्तार से आपको अध्ययन करवाऊंगी। चलिए मिलकर इसका अध्ययन करते हैं। व्यावसायिक सेवाएँ। बच्चों, व्यावसायिक क्रियाओं में जैसे व्यवसाय, उद्योग, व्यापार में हम वस्तुओं और सेवाओं के आदान प्रदान के द्वारा लाभ कमाते हैं। वस्तुएँ उत्पादक द्वारा पैदा की जाती हैं और अंतिम उपभोक्ता तक व्यापार और व्यापार के सहायक तत्वों के द्वारा पहुंचाई जाती है। जब किसी वस्तु का निर्माण होता है तो उसे उपभोक्ता तक पहुंचाना होता है। दूर दूर तक फैले उपभोक्ता तक वस्तुएँ यातायात की सहायता से पहुंचाई जाती हैं। बैंक उत्पादक और व्यापारी को वित्त सुविधाएँ देकर उत्पादन और व्यापारिक क्रियाओं को गतिशीलता प्रदान करते हैं। माल और वस्तुओं की सुरक्षा का दायित्व बीमा कंपनियाँ अपने ऊपर ले लेती हैं। संचार सुविधाएँ वस्तुओं के उत्पादक, व्यापार व उपभोक्ता के मध्य आदेश, शिकायत संबंधी प्रवाह को बनाए रखते हैं। संग्रहण उपभोग के समय तक वस्तुओं के स्टॉक के रूप में एकत्र करके रखता है और मध्यस्थ विभिन्न रूपों में फुटकर, थोक, एजेंट के रूप में हर स्थान पर वस्तुओं को उपलब्ध कराते हैं। अंत वस्तुओं को उत्पादक से उपभोक्ता तक पहुँचाने में अनेक सेवाएँ अपना साझा योगदान देती हैं और व्यावसायिक क्रियाओं में गतिशीलता बनाए रखती हैं। यह सब वाणिज्य के अंतर्गत आती हैं। व्यवसाय के संचालन व विस्तार हेतु सेवाओं का विशेष महत्व है। एक ओर जहाँ वस्तु भौतिक पदार्थ है जिसका आदान प्रदान व्यापार के माध्यम से होता है, तो दूसरी तरफ सेवाएँ अमूर्त सहायक तत्व हैं जो हर आर्थिक क्रियाओं को आधार देती हैं। एक वस्तु के साथ अनेक सेवाओं का भी आदान प्रदान होता है। वस्तु का हम स्वामित्व हस्तांतरण से आदान प्रदान कर सकते हैं, परंतु सेवाओं में ऐसा नहीं होता, यह केवल सहयोग मात्र होती हैं। चलिए सेवाएँ होती क्या हैं इसका अध्ययन किया जाए। वह आर्थिक क्रियाएँ जो अमूर्त हैं, सेवा देने वाला यानी विक्रेता और पाने वाला यानी उपभोक्ता, इन दोनों के मध्य किसी तथ्य का आदान प्रदान होता है।
जो उपभोक्ता की आवश्यकता को संतुष्ट करती हैं। आइए इसकी विशेषताओं से इसके अर्थ को जानने का प्रयास करें। इसकी प्रथम विशेषता है अमूर्त। बच्चों, सेवाओं का कोई रूप या किस्म नहीं होता, ना ही इन्हें देखा जा सकता है और ना ही इन्हें छुआ जा सकता है। केवल इन्हें अनुभव और महसूस किया जा सकता है। जैसे एक डॉक्टर अपने मरीजों की जाँच पड़ताल करके उनका इलाज करता है, एक व्यक्ति इन सेवाओं के उपभोग के पश्चात ही इनकी गुणवत्ता के बारे में अपने अनुभव को बता सकता है। और एक बात कि हर एक बार सेवा जो होती है वो अलग-अलग तरीके से दी जाती है, उसमें समानता नहीं होती। प्रत्येक मरीज पर डॉक्टर अलग-अलग तरीके से उपचार करता है। सेवा प्रदान करने वाले को उपभोक्ता की आवश्यकता के अनुरूप और उसके मापदंड से ही सेवा देनी होती है, ताकि आवश्यकता को संतुष्ट किया जा सके। दूसरी इसकी विशेषता है असंगता। सेवा में कभी भी एक रूपता नहीं होती, प्रत्येक बार सेवा में परिवर्तन हो जाता है। अलग-अलग उपभोक्ताओं की अलग-अलग मांग और संतुष्टि में अंतर होने के कारण सेवाएँ प्रदान करने वाला सेवा देते समय अलग-अलग प्रकार से सेवा प्रदान करता है। तीसरी विशेषता है अभिन्नता। सेवा में उत्पादन और उपयोग में समय अंतराल नहीं होता। उत्पादन व उसका प्रयोग साथ-साथ होता है। एक व्यक्ति ने अपनी सेवा प्रदान की तो दूसरे ने उसे उसी समय ग्रहण कर ली। सेवा देने वाला एक व्यक्ति विशेष भी हो सकता है और उसके स्थान पर कोई मशीन भी हो सकती है। जैसे बैंक में आप पैसा जमा करवाने जाएँगे तो क्लर्क की भी सेवा ले सकते हैं और एटीएम मशीन की भी, दोनों के द्वारा आपका पैसा जमा कराने की सेवा आपको दी जाएगी। सेवा में ग्राहक से संपर्क करना सबसे महत्वपूर्ण होता है। अगली विशेषता है इन्वेंट्री और स्टॉक संभव नहीं। सेवा पैदा होते ही प्रयोग कर ली जाती है, अर्थात ये शीघ्र नष्ट होने वाली प्रकृति की होती है, अतः इनका स्टॉक नहीं किया जा सकता और भविष्य के उपयोग के लिए ये उपलब्ध नहीं होती। सेवा से जुड़ी वस्तुओं को स्टॉक जो है संभव ही नहीं है, जो सेवा में सहायक होते हैं। जैसे उदाहरण के लिए सेवा से जुड़ी वस्तुओं का तो स्टॉक संभव है, लेकिन सेवा का स्टॉक संभव नहीं है। उदाहरण के तौर पर रेल सेवा में रेल का टिकट रेल यात्रा करते समय सुरक्षा प्रदान करेगा और ये सुरक्षित भी रखा जाएगा, परंतु रेलवे यानी रेल ने कब यात्रा देनी है, इसकी सेवा कब प्रदान करनी है, ये रेल विभाग पर निर्भर करेगा। संबद्धता, सेवाएँ किसको दी जाती हैं? ग्राहक को और उपभोक्ता को, जिनको इनकी आवश्यकता पड़ती है। अंत सेवा तभी पूर्ण होती है जब ग्राहक इस प्रक्रिया में अपना सहयोग दे और ग्राहक की आवश्यकता के अनुसार इन सेवाओं को बढ़ाया और घटाया भी जा सकता है। जैसे संचार विभाग की सेवा का लाभ आप तभी उठा पाएँगे जब आप उनसे मोबाइल पर या टेलीफोन के माध्यम से संपर्क स्थापित करेंगे। अंत ग्राहक का होना इसमें अत्यंत आवश्यक होता है।
सेवा का अहस्तांतरणीय होना, सेवा को सेवा प्रदान करने वाले से अलग नहीं किया जा सकता। सेवा देने के पश्चात सेवा पाने वाला उसको लाभान्वित जरूर होता है, परंतु सेवा के स्वरूप को प्राप्त नहीं कर लेता। सेवा वस्तु की तरह एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के हक में नहीं चली जाती। चलिए बच्चों, अब इसके आधार पर सेवाएँ और वस्तुओं में अंतर किया जाए। आइए देखते हैं ये अंतर। स्वामित्व के हस्तांतरण के आधार पर सेवाएँ, सेवाओं में स्वामित्व का हस्तांतरण संभव नहीं है, जबकि वस्तुओं में हम एक वस्तु को दूसरे व्यक्ति को देकर स्वामित्व का हस्तांतरण कर सकते हैं। मौजूदगी के आधार पर यदि अंतर देखा जाए तो सेवाओं में सेवा देने वाला और सेवा पाने वाला दोनों प्रत्यक्ष रूप में आमने-सामने होने चाहिए, जबकि वस्तुओं में ऐसा आवश्यक नहीं है। ग्राहक अप्रत्यक्ष रूप से भी वस्तु को स्वीकार कर सकता है। उत्पादन के आधार पर देखा जाए तो सेवाओं में किसी वस्तु का उत्पादन नहीं हो रहा, कुछ चीज़ को, कुछ सेवा को प्रदान किया जा रहा है, जबकि वस्तुओं में किसी वस्तु विशेष का हम उत्पादन करते हैं और वो देखी जा सकती है और उसको हम दूसरे व्यक्ति को बेचते हैं। अमूर्त सेवाएँ जो होती हैं उनका अस्तित्व नहीं होता, वो भौतिक रूप में देखी नहीं जा सकती, केवल प्रदान करने वाली या महसूस करने वाली तथ्य है, जबकि वस्तुओं को मूर्त रूप से देखा जा सकता है, उनका भौतिक स्वरूप होता है और उन्हें प्रदान किया जा सकता है। एक रूपता, सेवा देते समय सेवा लेने वाले पर निर्भर करता है कि वह किस प्रकार की सेवा चाहता है, इसलिए सेवाओं देते समय सेवाओं में एकरूपता नहीं पाई जाती, भिन्न-भिन्न ग्राहक पर भिन्न-भिन्न सेवाएं दी जाती हैं। ऐसे ही वस्तुओं, अगर एक वस्तु हो और वो प्रमाणित हो, उसकी किस्म, रंग, रूप एक जैसा किया जा सकता है। उत्पादन व उपभोग के समय अंतर, सेवाओं में उत्पादन और उपभोग में अंतर नहीं होता, जैसे ही पैदा होती हैं उसका तुरंत उपभोग कर लिया जाता है, जबकि वस्तुओं में समय अंतराल रखा जा सकता है, उसे खरीद कर गोदाम में रख कर फिर भी बेचा जा सकता है। स्कंद के आधार पर यदि अंतर देखा जाए, सेवाओं का स्टॉक नहीं होता, जबकि उत्पाद का यानी वस्तुओं का स्टॉक होता है। संबद्धता के आधार पर देखा जाए तो सेवाएँ ग्राहक से संबंधित होती हैं, ग्राहक की तुरंत प्रत्यक्ष आवश्यकता को प्रत्यक्ष रूप से संतुष्ट करती हैं, जबकि जो हमारी वस्तु होती है वो सुपुर्दगी के समय ग्राहक का होना आवश्यक इसमें नहीं होता, ये स्टॉक के रूप में सुरक्षित भी रखी जा सकती हैं। आइए अब सेवाओं के प्रकार पर दृष्टिकोण डालते हैं। सेवाओं को तीन प्रकार में बांटा गया है, व्यावसायिक सेवाएं, सामाजिक सेवाएं और व्यक्तिगत सेवाएं।
व्यावसायिक सेवाएँ वह सेवाएँ हैं जो व्यावसायिक क्रियाओं यानी उत्पादन व उनके क्रय विक्रय व वितरण में योगदान देती हैं, जो उत्पादक से उपभोक्ता तक वस्तुएँ पहुँचाने में अपना योगदान देती हैं, जैसे बैंक की सेवा, बीमा की सेवा, परिवहन की सेवा, भंडारण की सेवा और संप्रेषण की सेवा इत्यादि। सामाजिक सेवाएँ वह सेवाएँ हैं जो समाज के हित के लिए, समाज के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु स्वेच्छा से प्रदान की जाती हैं। यह देश के जीवन स्तर को ऊँचा उठाने से संबंधित होती हैं, जैसे शिक्षा व्यवस्था, स्वास्थ्य सेवा से संबंधित ये हो सकती हैं। इनमें हम एनजीओ के कार्य, सरकारी एजेंसियों के कार्य जो है शामिल कर सकते हैं, जो केवल मात्र लागत पूर्ति और समाज सेवा के उद्देश्य से कार्यरत हैं। व्यक्तिगत सेवाएँ। व्यक्तिगत सेवाएँ वह सेवाएँ हैं जो व्यक्ति विशेष द्वारा अपने ग्राहकों को दी जाती है, जिनको भिन्न-भिन्न तरीके से दिया जाता है। इनमें एक रूपता नहीं होती, जो अलग-अलग ग्राहकों के लिए अलग-अलग होती हैं, जो ग्राहकों की पसंद व अनुभव पर निर्भर करती है। उदाहरण के लिए पर्यटन, मनोरंजन, जलपान, गृह सेवाएँ या डॉक्टर पेशेवर व्यक्ति की सेवाएँ। चलिए इनका विस्तार से अध्ययन करते हैं। व्यवसायिक सेवाएँ वह सेवाएँ जो एक व्यवसाय को सफल संचालन में मदद करती है। व्यवसायिक क्रियाओं के सेवा क्षेत्र की क्या आवश्यकता है, इसे जानते हैं। हम जानते हैं और अब परिचित भी हो चुके हैं कि व्यवसायिक क्रियाओं की सफल संपन्नता वस्तुओं के वितरण श्रृंखला से जुड़े विभिन्न सेवा क्षेत्रों पर निर्भर करती है, जिन्हें हम व्यवसाय के सहायक तत्वों के नाम से या वाणिज्यिक क्रियाओं के नाम से भी जानते हैं, जिसमें बैंक, परिवहन, बीमा, संचार, संग्रहण, विज्ञापन, मध्यस्थ की सेवाओं को शामिल किया गया है, जो वस्तुओं का निर्माता से अंतिम उपभोक्ता तक पहुँचाने में हर स्तर पर, कदम पर कार्यशील होती हैं। इन सेवाओं के बगैर व्यवसाय आज की गलाकाट प्रतियोगिता में अपना अस्तित्व खो देता है। इसलिए आज के युग में सेवा उद्योग के नाम से ये युग माना जाता है और भारत विश्व को व्यावसायिक सेवा उपलब्ध कराने में सबसे आगे है। सेवा क्षेत्र व्यवसायिक क्रियाओं के लिए समय पर धन उपलब्ध करवाता है, संचार की व्यवस्था को संभव बनाता है, वस्तुएँ सुरक्षा प्रदान करता है, आदान प्रदान को सुलभ बनाता है, जोखिम से बचाव करता है, वितरण लागतों को कम करता है और समय पर वस्तुएँ उपभोक्ता को उचित स्थान पर उपलब्ध करवाता है। चलिए अब सेवा के क्षेत्र में सबसे पहली सेवा बैंकिंग की सेवा पर विस्तार से नजर डाली जाए। बैंकिंग क्या होती है? कंपनी है एक ऐसी जो बैंक संबंधी व्यापार करती है। वह सेवाएँ जो उद्योग और व्यापार को धन उपलब्ध कराएँ बैंकिंग से जुड़ी हुई होती हैं, उन्हें हम बैंकिंग सेवाएँ कहते हैं।
जो व्यवसाय के रोज़मर्रा के आयगत खर्चे और बड़े खर्चे जैसे संपत्तियों को खरीदने संबंधी, जिन्हें हम पूंजीगत खर्चे कहते हैं, उनको पूरा करने के लिए धन उपलब्ध करवाती है। बैंक द्वारा ऋण दिए जाते हैं, लोगों की जमा को स्वीकार किया जाता है, लॉकर की सुविधा दी जाती है, credit card, debit card, ATM जैसी अनेक सुविधाएँ व्यापारियों को देकर बैंक व्यापार में मदद करता है। बैंक है क्या बच्चों? बैंक एक ऐसा संगठन और संस्था है जो मुद्रा में लेन देन के व्यवहार को करता है। यह जनता की जमा को धन के रूप में स्वीकार करता है और भुगतान करता है ऋण के रूप में, और इन ऋण को वो ब्याज के बदले में प्रदान करता है। यह साख निर्माण और एजेंसी के कार्यों को भी करता है। बैंक वर्तमान समय की अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी मानी जाती है। यह व्यापार, कृषि, लघु और बड़े उद्योगों में, आयात निर्यात में और धन संबंधी क्रियाओं में अपना महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। चलिए बैंक के प्रकारों को देखा जाए। बैंक के चार प्रकार हैं: वाणिज्यिक बैंक, सहकारी बैंक और विशिष्ट बैंक, केंद्रीय बैंक। वाणिज्यिक बैंकों को आगे उप दो भागों में क्षेत्र के आधार पर भी बांटा गया है, निजी क्षेत्र के बैंक और सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक। वाणिज्यिक बैंक होते क्या हैं, चलिए इस पर दृष्टि डाली जाए। वाणिज्यिक बैंक वह संस्थाएँ हैं जो मुद्रा में व्यापार करती हैं, जो भारतीय बैंक नियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास द्वारा शासित होती हैं। यह बैंक कम दर ब्याज पर जनता से धन जमा के रूप में स्वीकार करते हैं, व्यापारियों उत्पादकों को अधिक दर पर ऋण सुविधाएँ प्रदान करते हैं। ब्याज की इसी अंतर को बैंक की आय माना जाता है। यह प्राय अल्पकालीन और मध्यकालीन ऋण सुगमता से देते हैं। यह बैंक अपने ग्राहकों को अनेक सुविधाएँ भी प्रदान करते हैं, जैसे चेक की, ड्राफ्ट की, विनिमय पत्र को कटौती पर भुनवाने की, गहने आभूषण को लॉकर में रखवाने की, राशि को एक स्थान से दूसरे स्थान पर हस्तांतरित करवाने की, एटीएम की सुविधा को, डेबिट क्रेडिट कार्ड, आरटीजीएस जैसी कितनी अनंत सुविधाएँ ये वाणिज्यिक बैंक प्रदान करते हैं। निजी क्षेत्र के बैंक वह बैंक हैं जो आम जनता के लिए उपलब्ध हैं और निजी व्यक्तियों के स्वामित्व, प्रबंध और नियंत्रण में होते हैं। यह मुद्रा बाजार के अनुसार कार्य करते हैं, जबकि इनमें S B I, P N B को शामिल किया गया है, पंजाब नेशनल बैंक और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक वह बैंक है जो सार्वजनिक क्षेत्र में सरकार के द्वारा स्थापित होते हैं, जिसमें सरकार का बहुत बड़ा योगदान होता है और यह सामाजिक उद्देश्य की पूर्ति हेतु स्थापित होते हैं। इनमें H D F C, I C I C I, Mahindra bank, J and K bank को शामिल किया जाता है। चलिए अब सहकारी बैंक पर दृष्टि डाली जाए।
ऐसे बैंक जो राज्य सहकारी समिति अधिनियम के तहत गठित होते हैं और शासित होते हैं, जिनका मुख्य उद्देश्य अपने सदस्यों को वित्त सहायता उपलब्ध करवाना है। यह सहकारिता के सिद्धांत पर आधारित है। यह ग्रामीण जमाओं को प्रोत्साहित करते हैं और उन्हें गतिमान बनाते हैं। छोटे किसान, छोटे पारिवारिक उद्योग, कारीगर को ये उधार सेवाएँ उपलब्ध कराते हैं। यह वाणिज्यिक बैंकों की तरह ही कार्य करते हैं, पर इनका मुख्य उद्देश्य लाभ कमाना नहीं होता। यह कम ब्याज पर सदस्यों को ऋण देते हैं। विशिष्ट बैंक जो विशिष्ट क्रियाओं में वित्त को सुगम बनाते हैं। यह भारी परियोजनाएँ, विदेशी व्यापार, इन सब के लिए धन उपलब्ध कराते हैं। नई औद्योगिक इकाइयों में ये महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। इसमें विदेशी बैंक जो भारत में स्थित हैं परंतु विदेशों से संबंध रखते हैं, जैसे chartered bank, city bank, Lloyds bank को शामिल किया गया है। औद्योगिक विकास बैंक जो देश में कोष पूंजी, दीर्घकालीन और मध्यकालीन जमाएँ और ऋण पूंजी के रूप में व्यवहार करते हैं, वो औद्योगिक बैंक कहलाते हैं। यह बैंक नई उद्योगों को स्थापित करने, आधुनिकीकरण करने, उनका विस्तार करने हेतु दीर्घकालीन ऋण प्राय 20 से 25 वर्षों से अधिक अवधि के लिए प्रदान करते हैं। यह बैंक गारंटी का कार्य भी करते हैं और प्रतिभूतियां यानी अंश और ऋण पत्रों के अभिगोपन का कार्य भी ये करते हैं। अंश क्रय करने की भी इनकी कार्य होता है। इनमें भारतीय औद्योगिक विकास बैंक जिन्हें आईडीबीआई, भारतीय औद्योगिक वित्त निगम जिन्हें आईएफसीआई, भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक एसआईडीबीआई, भारतीय औद्योगिक साख व विनियोग निगम आईसीआईसीआई के नाम से जाना जाता है। आइए केंद्रीय बैंक पर दृष्टि डालते हैं। यह देश का सर्वोच्च बैंक होता है, शीर्ष बैंक होता है, सरकार का ये बैंक होता है। यह देश की मुद्रा और साख संबंधी नीतियों का नियंत्रण व समन्वय करता है। अन्य सभी बैंकों की गतिविधियों का पर्यवेक्षण, नियंत्रण और नियमन भी करता है। यह भारतीय रिजर्व बैंक इसके उदाहरण में है। यह एक रुपए के नोट को छोड़कर सभी तरह की करेंसी नोट जारी करता है, मुद्रा बाजार पर नियंत्रण कायम करता है, नियम बनाता है जो बैंक प्रणाली को चला सके, विदेशी विनिमय पर नियंत्रण रखता है, विदेशी कोष की देखभाल करता है, मौद्रिक नीति के निर्माण में आर्थिक स्थिरता बनाए रखता है। ये सब इस बैंक के कार्य हैं। आइए अब हम वाणिज्यिक बैंकों के कार्यों को देखें। वाणिज्यिक बैंकों के कार्यों को दो भागों में बांटा गया है। पहला है आधारभूत और प्राथमिक कार्य, दूसरा है एजेंसी और सामान्य उपयोगी सेवाएँ।
आइए आधारभूत कार्य में देखें। सबसे पहला कार्य है जमा स्वीकार करना। बैंक का प्रथम कार्य व्यवसायियों व जनता से जमाएँ स्वीकार करना होता है। जनता द्वारा अतिरिक्त धन को बैंकों में जमा करवाया जाता है। इन जमाओं पर रिजर्व बैंक के द्वारा निर्धारित दरों के अनुसार ब्याज का भुगतान किया जाता है। फालतू पैसे का प्रयोग व कमाई का स्रोत जनता में संभव होता है। बैंक चालू खाता, बचत खाता, आवर्ती जमा खाता, निश्चितकालीन जमा खाता और एफडी की सुविधाएँ प्रदान करता है। चलिए इन खातों के बारे में भी जानते हैं। चालू खाता, यह खाता व्यापारियों की सुविधा हेतु होता है। इसमें पैसा जमा करवाने और निकलवाने की सीमा नहीं होती। इसमें न्यूनतम राशि रखनी होती है, अन्यथा बैंक द्वारा सेवा शुल्क वसूल किया जाता है। इस खाते पर बैंक व्यापारियों को बैंक ओवरड्राफ्ट, बैंक अधिविकर्ष की सुविधा भी देता है। अर्थात जमा से अधिक राशि भुगतान के रूप में दी जा सकती है, पर बैंक इस अधिक के भुगतान पर ब्याज लेता है और अगली जमा पर इससे ब्याज सहित वसूल करता है। यह बैंक की मांग देनदारी होती है। बचत खाता जो आम जनता की जमाओं के लिए होता है, छोटी-छोटी बचतों को जनता इसमें जमा करवाती है। इस पर कम दर से ब्याज दिया जाता है और छोटी बचतों को प्रोत्साहित करता है। यह बैंक की मांग देनदारी होती है। आवर्ती जमा, यह खाता निश्चित अवधि के लिए निश्चित राशि प्रति माह जमा करवाने के उद्देश्य से खोला जाता है। इसकी राशि विशेष परिस्थितियों को छोड़कर समय से पहले नहीं निकलवाई जा सकती। इसमें जमा राशि पर ब्याज की दर बहुत ज़्यादा होती है, जो खाते की जमा राशि पर मिलती है। यह बैंक की काल देनदारी होती है। निश्चितकालीन जमा खाता, इसे आम बोलचाल में एफडी के नाम से जाना जाता है। इसमें एक निश्चित समय के लिए पैसा जमा करवाया जाता है। समय अवधि के आधार पर ब्याज दिया जाता है और अधिक समय अधिक ब्याज। समय से पहले भी इसे जमा करता पैसा निकलवा सकता है, लेकिन बैंक उस पर अपनी कटौती काट कर भुगतान करता है। आइए अब दूसरा कार्य देखते हैं बैंक का, ऋण देना। वाणिज्यिक बैंकों का दूसरा कार्य है जमाओं को स्वीकार करने के साथ साथ उसके कुछ भाग को ऋण या अग्रिम के रूप में वो जनता को दे देता है। यह ऋण व अग्रिम अधिक्य के रूप में या नकद ऋण के रूप में, विनिमय पत्रों की कटौती को भुनवाने के रूप में या अवधि ऋण के रूप में या उपभोक्ता ऋण के रूप में किसी भी रूप में हो सकते हैं। चलिए इनके बारे में भी जानते हैं। अधिविकर्ष क्या होता है? बैंक के ग्राहक अपने चालू खाते में जमा की गई राशि से अधिक राशि निकलवा सकते हैं। अधिक निकाली गई इस राशि को अधिविकर्ष कहा जाता है, बैंक ओवरड्राफ्ट। इस पर बैंक ब्याज वसूल करता है और एक प्रकार की अल्पकालीन ऋण होता है। इसकी बैंक से पहले अनुमति लेनी होती है।
नकद ऋण या साख, इसमें बैंक ऋणी को एक जमानत के आधार पर एक निश्चित राशि निश्चित सीमा के अंदर निकलवाने का हक देता है। इसमें ऋणी धन निकलवाने और फिर उसमें जमा करवाने का जिम्मेवार होता है। बैंक ऋण की राशि पर ब्याज भी वसूल करता है, जो वास्तव में निकलवाई गई राशि पर होता है। विनिमय पत्रों की कटौती। विनिमय पत्र उधार लेन देन के प्रतीक होते हैं। इनमें उधार लेने वाला एक निश्चित अवधि के बाद उधार देने वाले को निश्चित राशि के भुगतान करने के लिए दायी होता है। यह बिल समय से पहले कटौती पर बैंक से भुनवाए जा सकते हैं। बैंक इसके बदले में कटौती यानी ब्याज को वसूल करता है और भुगतान करता है। अवधि ऋण, यह एक निश्चित अवधि के लिए ग्राहकों को प्रदान किए जाते हैं, जिसमें मशीन, कार, ट्रक, मकान इत्यादि उद्देश्यों को खरीदने हेतु धन का प्रयोग किया जाता है। इसका भुगतान किश्तों में किया जाता है, जो मासिक, त्रैमासिक, छमाही या वार्षिक भी हो सकती हैं। उपभोक्ता ऋण या मांग ऋण, यह ऐसे ऋण हैं जो बैंक द्वारा कभी भी वापस मांगे जा सकते हैं। यह ऋण बैंक जमानत के तौर पर निश्चित कालीन जमा यानी सरकारी प्रतिभूतियां, बीमा पत्र के आधार पर प्रदान किए जाते हैं। तीसरा कार्य बैंक का चेक सुविधा। बैंक एजेंट के रूप में दूसरे बैंकों पर लिखे गए चेक की राशि वसूल करने की भी सेवा अपने ग्राहकों को देते हैं। चेक एक साख पत्र है जिसके माध्यम से बैंकों में पैसा निकलवाया व जमा करवाया जाता है व किसी के पैसे का भुगतान भी किया जाता है। यह मुद्रा विनिमय का सबसे प्रचलित प्रपत्र और मितव्ययी साधन है। यह दो, दो रूप में हो सकता है, वाहक और रेखांकित चेक। वाहक जिसमें बैंक के काउंटर पर तुरंत नकद में परिवर्तित कराया जा सकता है, धारक द्वारा दिखाकर इसका भुगतान प्राप्त किया जा सकता है। रेखांकित चेक जिसमें वर्णित व्यक्ति ही भुगतान प्राप्त कर सकता है, वो भी अपने खाते में। यह नकद भुगतान में परिवर्तित नहीं होता, अर्थात यह चेक में वर्णित विशेष व्यक्ति के खाते में उसकी राशि जमा होती है। तीसरा कार्य है धन का हस्तांतरण। वाणिज्यिक बैंक की शाखाएँ देश में हर जगह होती हैं। वह अपनी शाखाओं के माध्यम से धन के हस्तांतरण व आदान प्रदान को सरल बनाते हैं। कोषों का हस्तांतरण बैंक, ड्राफ्ट भुगतान आदेश, जिसे हम पे ऑर्डर कहते हैं, या डाक द्वारा करता है। वह बदले में कम दर से कमीशन वसूल करता है। एक बैंक एक स्थान से ड्राफ्ट के माध्यम से दूसरे स्थान पर अपनी स्थित शाखा में या फिर किसी अन्य बैंक की शाखा में धन का हस्तांतरित करके ग्राहक को उस स्थान पर धन उपलब्ध करवाता है। पांचवा कार्य है सहयोगी सेवाएँ। सहयोगी सेवाओं में बैंक व्यापारी के बिलों का भुगतान करता है, उनको वसूल करने का कार्य अपने ऊपर लेता है, लॉकर की सुविधाएँ देता है, प्रतिभूति यानी अंश ऋण पत्रों के अभिगोपन या गारंटी का कार्य करता है, उनको खरीदने और बेचने का भी कार्य करता है।
बीमे की किश्त का ग्राहक की तरफ़ से भुगतान करता है, ग्राहक की तरफ़ से लाभांश को वसूल करता है, किसी तरह का किराया ग्राहक की तरफ़ से वसूल करता है, ब्याज एकत्र करता है, ग्राहक का ट्रस्टी और प्रबंधक का कार्य करता है, संदर्भ पत्र देने, यात्रा चेक व साख प्रमाण पत्र देने और आर्थिक आंकड़ों को एकत्र करवाने का भी कार्य करते हैं। चलिए आइए ई बैंकिंग के बारे में जानें जो वर्तमान समय में प्रचलित है। ई बैंकिंग अर्थात इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग, जिसमें बैंक द्वारा मौद्रिक व्यवहारों को इंटरनेट के माध्यम से किया जाता है। इंटरनेट पर बैंक की सेवाएँ प्रदान करने को ई बैंकिंग कहते हैं। यह लेन देन की लागत को कम करता है। बैंक द्वारा ग्राहक को अपनी बचतों को प्रबंध, खातों का निरीक्षण, ऋण का आवेदन, बिलों का भुगतान आदि लेन देनों का अब इंटरनेट के माध्यम से पूरा करने की सुविधा देता है। आप अपने कंप्यूटर या मोबाइल पर इंटरनेट के माध्यम से बैंक की इन सेवाओं से जुड़ सकते हैं। अब आपको बैंक जाकर प्रत्यक्ष रूप से व्यवहार करने की आवश्यकता नहीं है। ई बैंकिंग के द्वारा आप घर बैठे बैंक संबंधी व्यवहारों को कार्य रूप दे सकते हैं। ई बैंकिंग में बैंक अपने एटीएम, स्वचालित टेलर मशीन जिसे कहा जाता है, विक्रय बिंदु जिसे पीओएस कहा जाता है, ईडीआई इलेक्ट्रॉनिक डाटा इंटरचेंज जिसे कहा जाता है, क्रेडिट कार्ड, इलेक्ट्रॉनिक या डिजिटल रोकड़, ईएफटी इलेक्ट्रॉनिक कोष हस्तांतरण की सेवाएँ भी प्रदान करता है। धन का हस्तांतरण एनईएफटी यानी नेशनल इलेक्ट्रॉनिक्स फंड ट्रांसफ़र या रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट यानी आरटीजीएस भी हो सकता है। ई बैंकिंग के लाभ क्या हैं, जरा इस पर दृष्टि डाली जाए। 24 घंटे की रोज़ की सेवा प्रदान करने वाला साधन है। दूसरा, मोबाइल से कहीं से भी इस सेवा का लाभ उठाया जा सकता है। तीसरा, हर एक लेन देन के अभिलेखन के कारण वित्तीय अनुशासन बना रहता है। चौथा, ग्राहक संतुष्ट रहता है, कम जोखिम व अधिक सुरक्षा रहती है। यात्रा के दौरान नकदी की आवश्यकता नहीं होती। बैंकों की प्रतियोगिता शक्ति बढ़ती है, असीमित क्रियात्मक क्षेत्र उत्पन्न होता है, केंद्रीकृत डाटाबेस से लेखांकन कार्य को कम किया जा सकता है, नकदी की अब चोरी का भय नहीं रहता, समय पर ग्राहक को भुगतान उपलब्ध होते हैं, किसी तरह के पत्र व्यवहार की आवश्यकता नहीं होती, समय की बचत होती है। आइए ई बैंकिंग से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को जानें। इलेक्ट्रॉनिक फंड हस्तांतरण, ऐसी विधि जिसमें ग्राहक इंटरनेट के माध्यम से पैसे को एक खाते से दूसरे खाते में हस्तांतरित कर सकते हैं। इस प्रकार लाभांश, ब्याज, कमीशन, पेंशन को प्राप्त किया जा सकता है और बिजली बिल, टेलीफोन बीमा किश्त, खरीद का बिल, क्रेडिट कार्ड में शेष, इन सब के व्यय की व्यवस्था की जा सकती है। स्वचालित टेलर मशीन जिसे एटीएम कहते हैं, मशीन में बैंक द्वारा प्रदान किए गए एक विशेष कार्ड को डालने पर व्यक्तिगत पहचान संख्या भरने व उपरांत रुपया निकलवाने की सुविधा दी जाती है। यह 24 घंटे की उपलब्ध सुविधा होती है।
टेली बैंकिंग, फ़ोन द्वारा बैंक से कार्यावधि में खाते के शेष व अन्य व्यवहारों की जानकारी प्राप्त टेलीफोन से करना। डेबिट कार्ड, बैंक द्वारा ग्राहक को जारी कार्ड जो उसके खाते की जमा राशि को दिखाता है, इसका प्रयोग ग्राहक द्वारा बैंक में जमा राशि से तुरंत भुगतान पाने और किसी को करने के लिए किया जाता है और एटीएम में भी इसका प्रयोग होता है। क्रेडिट कार्ड, अच्छी साख वाली व्यक्तियों के लिए क्रेडिट कार्ड उपलब्ध होता है। वस्तुओं को खरीदने व उनका भुगतान करने हेतु उसका प्रयोग किया जाता है, परंतु उसमें निश्चित समय के पश्चात बैंक में वापस पैसा भी जमा करवाना होता है। यह एक तरह की अधिविकर्ष की सुविधा है। कोर बैंकिंग बहुत ही महत्वपूर्ण है आज के युग की। कोर बैंकिंग सॉल्यूशन के नाम से, यानी केंद्रीकृत बैंकिंग सॉल्यूशन के नाम से इन्हें सीबीएस के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें ग्राहक बैंक की संपूर्ण शाखाओं का ग्राहक बन जाता है। अब ग्राहक को बैंकिंग सुविधाएं हर जगह उपलब्ध होंगी। वह पूरे बैंक का ग्राहक होता है। वह बैंक की किसी भी ब्रांच में कहीं पे भी जाकर लेन देन कर सकता है। उसे विशेष अधिकार प्राप्त होते हैं, उसे विशेष पहचान उपलब्ध करवाई जाती है। अब वो किसी भी ब्रांच में बिना प्रमाण पत्र के अपना खाता खुलवा सकता है।
बच्चों, उत्पाद, सेवाएँ और उनमें अंतर और बैंकिंग प्रणाली तथा ई बैंकिंग संबंधी भाग हमारा यहीं समाप्त होता है। आशा है ये आपके समझ में आया होगा और इसे आपने ध्यान से सुना भी होगा और इससे आप लाभान्वित भी हुए होंगे। चलिए अपने ज्ञान को परखिए और गृह कार्य के रूप में एक प्रश्न पर अपना लेख, अपने विचार दीजिए। यह प्रश्न है, सेवाएँ किस तरह से एक व्यवसाय में रीढ़ की हड्डी के रूप में कार्य करती हैं। दूसरा प्रश्न है, केंद्रीकृत बैंकिंग सॉल्यूशन पर आपके क्या विचार हैं, आपकी क्या राय है, इसे पर एक अच्छा सा लेख लिखिए। धन्यवाद बच्चों।